हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel RN GK Hub में। आज हम देखने वाले हैं एटग्रेड पुस्तिका भाषा भारती कक्षा 7 पाठ 4 दो कविताएं का संपूर्ण हल। तो आइए देखते हैं बहुविकल्पीय प्रश्न। प्रश्न नंबर एक, धिन धिन धा धमक धमक पंक्ति में कौन सा अलंकार है? ऑप्शन ए उपमा, बी अनुप्रास, सी श्लेष, डी रूपक। उत्तर बी अनुप्रास। प्रश्न नंबर दो, फूले कदम कविता में कवि का मन किसे छूना चाहता है? ऑप्शन ए अंबर को, बी कांदुक को, सी कदम को, डी बादल को। उत्तर सी कदम को। प्रश्न नंबर तीन, अति लघु उत्तरीय प्रश्न देखते हैं। दादुर का कंठ खुला से क्या आशय है? उत्तर, दादुर का कंठ खुला मेढक से है। मेढक टट्टर करता है ना, तो उसको दादुर का कंठ बोला जाता है बरसात में। प्रश्न नंबर चार, मेघ बजे कविता में किस ऋतु का वर्णन किया गया है? उत्तर, मेघ बजे कविता में वर्षा ऋतु का वर्णन किया गया है। प्रश्न नंबर पाँच, वर्षा ऋतु में कौन सा पक्षी मूल करने के लिए जाना जाता है? सॉरी, वर्षा ऋतु में कौन सा पक्षी नृत्य करने के लिए जाना जाता है? इसका उत्तर है मोर। प्रश्न नंबर छः, दामिनी शब्द के दो पर्यायवाची शब्द लिखिए। इसका उत्तर है, एक तो है विद्युत, दूसरा चंचला। बिजली भी बोलते हैं विद्युत को। लघु उत्तरीय प्रश्न। प्रश्न नंबर सात, दोनों कविताओं में आए समान ध्वनि वाले शब्दों को खोजकर लिखिए। उत्तर, चंदन का बंधन, चमक का दमक, रीता का गीता, परस का सरस। प्रश्न नंबर आठ, पंख बना हरिचंदन पंक्ति का भावार्थ लिखिए। बरसात में पानी चारों ओर भर जाता है, जिससे मिट्टी कीचड़ का रूप धारण कर लेती है और चंदन दिखाई देती है। प्रश्न नंबर नौ, बादल गुस्से में क्यों लग रहा है? उत्तर, बादल गुस्से में लगातार अपनी पूरी शक्ति जल वर्षा के लिए खड़ा है। लालच भरी आंखों से उसे देखने को तरस रहा है। किसे तरस रहा है देखने को? बारिश को। प्रश्न नंबर दस, टहनी टहनी में कंदुक सार झूले कदम, पंक्ति का अर्थ स्पष्ट कीजिए। उत्तर, कदम परिवर्तित मौसम में फलने फूलने लगा है। वृक्ष की असंख्य शाखाएं हिलने लगी हैं। कदम का पेड़ गेंद के समान झूल रहा है। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। प्रश्न नंबर ग्यारह, मेघ बजे कविता का सार अपने शब्दों में लिखिए। उत्तर, बादलों की गड़गड़ाहट से पृथ्वी का प्रत्येक जीव जंतु व पेड़ पौधे रोमांचित हो रहे हैं। बिजली की चमक दिख रही है। वर्षा का आगमन हो रहा है। प्रश्न नंबर बारह, वर्षा ऋतु पर दस वाक्य लिखिए। तो बच्चों, वर्षा ऋतु पर दस वाक्य तो आप लिख सकते हो, फिर भी मैं आपको बता रही हूँ, चलिए लिखिए। वर्षा ऋतु बहुत सुहानी ऋतु है। इस ऋतु को बारिश के मौसम भी कहा जाता है। यह जुलाई से सितंबर तक होती है। पेड़ पौधे हरे भरे हो जाते हैं। नदी नाले तालाब कुएं सब भर जाते हैं। इस ऋतु का बेसब्री से इंतज़ार रहता है सभी को। यह ऋतु हमारे लिए बहुत उपयोगी है। इसके बिना जीवन संभव नहीं है। तो बच्चों, आपका ये पाठ संपूर्ण हो गया है। अब अपन मिलते हैं अगले वीडियो में। पर हाँ, एक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, इससे मेरे आने वाले सारे वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचेंगे। ओके बच्चों, थैंक यू.